Odisha के दक्षिणी भाग में Berhampur के अलग अलग शहर सड़क मार्ग से जुड़े नहीं थे, तब जलमार्ग ही आवागमन का मुख्य साधन था और बंदरगाहों का एक अलग ही महत्व था। उस समय यहीं Gopalpur में एक अच्छा खासा बंदरगाह हुआ करता था, जो धीरे धीरे इतिहास के पन्नों में सिमट कर रह गया। सन 1753 में अंग्रेज विरोधी जन आंदोलन जब Odisha में अपनी चरम पर था, तब गंजाम शहर एक प्रमुख वाणिज्य केंद्र और बंदरगाह था। 1818 में गंजाम में महामारी फैलने के कारण लोग अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागे। जिले का मुख्यालय भी छत्रपुर को स्थानांतरित हो गया। आम जनता Berhampur जा बसे और अंग्रेज Gopalpur में। उसी समय से Gopalpur का विकास हुआ और यह एक प्रतिष्ठित बंदरगाह बन गया। लेकिन आज उस बंदरगाह की टूटी फूटी निशानियां ही अपने अतीत की कहानी सुना रही हैं। हालांकि यह आनंद का विषय है कि एक प्राइवेट जहाजरानी कंपनी ने सन 2006 में Odisha सरकार के साथ इस बंदरगाह के पुनरुद्धार के लिए सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। नए ज़माने के साथ कदम मिलाते हुए तथा नई ज़रूरतों को पूरी करने के लिए आज तक कंपनी ने जो भी कार्य किए हैं, उससे Gopalpur के सुनहरे अतीत के फिर से लौट आने के प्रति लोग आशावान हैं।
सागर का किनारा हो और मछुआरे ना हो, भला ऐसा कैसे हो सकता है? पास ही बसी मछुआरों की बस्ती से भी यहाँ पर चहल पहल का गुमान होता है तथा शहर के दूर दराज इलाकों से आए पर्यटकों के लिए यह एक अनोखा अनुभव भी साबित होता है। सागर की उठती गिरती लहरें और उस पर हिचकोले खाती हुई मछुआरों की नौकाओं का तालबद्ध नृत्य देखने वालों को उन पर टकटकी लगाए नज़र गड़ाने को मजबूर कर देता है। कभी कभी तो यूं लगता है कि नाव लहरों की गोद में समा गई है, परंतु नहीं, जैसे ही नाव फिर से नजर आने लगती है, देखने वालों की सांसें फिर से लौट आती है। वास्तव में अनोखा होता है यह दृश्य। समुद्री मछलियां मछुआरों के गुजारे का मुख्य साधन है, क्योंकि न सिर्फ स्थानीय लोग बल्कि पर्यटक भी इन मछलियों, केकड़ों व अन्य भोज्य जीवों के व्यंजन बड़े ही चाव से खाते हैं। पुराने ज़माने में एक प्रमुख बंदरगाह होने के कारण Gopalpur एक प्रतिष्ठित बंदरगाह था ही। उसी स्वर्णिम अतीत को फिर से नया रूप देने के लिए जो प्रयास जारी है, उसकी झलक भी आज यहाँ दिखने लगी है। हर बंदरगाह में एक लाइट हाउस होता है, यह तो हर कोई जानता है। बीते युग से आज तक की हर घटना का खामोश गवाह है यहाँ पर सागर के किनारे बना हुआ यह लाइट हाउस। Gopalpur में देशी विदेशी अनेक पर्यटक आते हैं यहाँ के सुंदर सागर के किनारे समय बिताने, लहरों से खेलने। छुट्टियों के दौरान बेला भूमि पर जगह जगह पर्यटकों की भीड़ दिखाई देती है।
Gopalpur आने वाले पर्यटकों के ठहरने के लिए यहाँ पर कई सुंदर और स्तरीय होटल हैं, जहाँ पर हर तरह की सुविधा व आराम उपलब्ध है। Gopalpur का सबसे नज़दीकी शहर है Berhampur, जो Odisha के दक्षिणी इलाके का सबसे बड़ा शहर है। सन 1818 में जब आम लोग गंजाम छोड़कर यहाँ आ बसे, तब तेजी से इसका विकास हुआ, जिसका प्रत्यक्ष प्रमाण है आज का Berhampur. यह दक्षिणी Odisha का सबसे बड़ा व्यावसायिक केंद्र होने के साथ साथ यहाँ के बुनकरों द्वारा तैयार रेशमी साड़ी के लिए भी प्रसिद्ध है। Odisha के सुप्रसिद्ध श्री जगन्नाथ मंदिर में प्रतिष्ठित भगवान के विग्रहों को भी यहाँ के रेशमी वस्त्रों से सज्जित किया जाता है। Berhampur का कारागार यहाँ के इतिहास की कई जीवंत घटनाओं को अपने सीने में छुपाए हुए है। अंग्रेजों के खिलाफ आजीवन संग्राम कर जन आंदोलन का नेतृत्व लेने वाले आदिवासी नेता लक्ष्मण नायक को अंग्रेज सरकार ने इसी कारागार में फांसी दे दी थी, जिसकी वजह से यहाँ के कण कण को देश के प्रति प्रेम रखने वाले परम पावन मानते हैं। Odisha का शायद ही कोई ऐसा शहर, जनपद या गांव होगा जहां श्री जगन्नाथ जी का मंदिर न हो। Gopalpur के पास स्थित Berhampur में भी एक सुंदर श्री जगन्नाथ मंदिर है। यह मंदिर पुरी मंदिर जितना विशाल तो नहीं है, परंतु यहाँ की पूजा विधि व दिनचर्या पुरी मंदिर की जैसी ही है। आसपास के इलाकों के जो लोग पुरी नहीं जा पाते, यहीं पर श्री जगन्नाथ जी के दर्शन प्राप्त कर अपने मन को संतुष्ट कर लेते हैं।
Berhampur में Odisha के अन्य पुराने शहरों की ही तरह एक देवी मंदिर है, जिसे बूढ़ी ठाकुरानी मंदिर कहते हैं। बूढ़ी मां पर भक्तों की अपार श्रद्धा एवं अटूट आस्था व विश्वास है। कहा यह भी जाता है कि यहीं पर सच्चे व निर्मल हृदय से निकली दुआ अवश्य ही पूरी होती है। देश के स्वतंत्रता संग्राम के अविस्मरणीय पलों को अपने चार दीवारों में कैद करके रखा हुआ है Berhampur का उत्कल सेवा समिति का यह भवन। इसी भवन में स्वतंत्रता सेनानी बैठकें किया करते थे, योजनाएं बनाया करते थे, जिसका नतीजा आज देश की स्वतंत्रता के रूप में हम पाने में सक्षम हुए हैं। Odisha राज्य के कई सुयोग्य संतान व महान विभूतियों के पदरज से यह भवन पवित्र हुआ है। गंजाम जिले का एक और महत्वपूर्ण स्थान है आर्मी एयर डिफेंस सेंटर, जो एक संरक्षित इलाका है। राष्ट्र प्रेम, देश के लिए प्राण न्यौछावर करने व मातृभूमि के लिए कुछ भी कर गुजरने की भावना इस परिसर में रहने वाले शिक्षार्थियों के दिल में कूट कूट कर भरी जाती है। Berhampur से 32 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है एक और जगह पोतागढ़, जिसका ऐतिहासिक महत्व बहुत अधिक है। पोतागढ़ का यह किला अंग्रेजों के राज के दौरान गंजाम जिले का मुख्य कार्यालय था। सन 1815 में इसे Berhampur और बाद में 1835 में छत्रपुर को स्थानांतरित किया गया। उड़िया में एक शब्द है पोता, जिसका अर्थ है मिट्टी में दबा हुआ, और वास्तव में यह गढ़ आज समय की मिट्टी के तले दफन है। गंजाम नामक जनपद के पास ऋषिकुल्या नदी के मुहाने पर पोतागढ़ स्थित है।
कई सदियों के इतिहास का गवाह है यह पोतागढ़, जो वास्तव में एक नहीं कई किलों का समाहार है। दूसरे शब्दों में पोतागढ़ के इतिहास को ही इस इलाके का इतिहास कहें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। कहा जाता है कि पोतागढ़ का निर्माण सन 1768 में प्रारंभ हुआ था, जिसे एडवर्ड क्रॉसफोर्ड ने बनवाया था। परंतु किले के सितारे जैसा आकार और करीब ही स्थित मस्जिद इस बात का आभास देते हैं कि इसे मुसलमानों ने बनवाया था। 17वीं सदी में कुतुबशाही शासनकाल में गंजाम चिल्का से शिकाकोल तक फैला था तथा इसे शिकाकोल सरकार कहा जाता था, जिसका गोलकोंडा से नियंत्रण किया जाता था। सन 1641 में श्रीकाकुलम में तैनात फौजदार मोहम्मद खान ने श्रीकाकुलम और इच्छापुरम में कई शानदार मस्जिदें बनवाई। उस दौरान गंजाम का इन दोनों हिस्सों में विभाजन हुआ। शायद उसी वक्त इच्छापुरम मंडल के प्रशासन हेतु मोहम्मद खान ने पोतागढ़ का निर्माण करवाया। कई विद्वान इसे इब्राहिम कुतुब शाह का निर्माण मानते हैं। 1653 में इस इलाके का प्रशासन फ्रेंच शासनकर्ताओं के हाथों में आ गया। पोतागढ़ के करीब कब्रगाह में दो फ्रेंच व्यक्तियों की कब्र इस बात का प्रमाण है। उस दौरान एक और किले का यहाँ निर्माण हुआ। किले के भीतर 3 रिहायशी भवन हैं जो मुस्लिम, फ्रेंच और अंग्रेजी शैली में बने हैं। इनके बगल में दो गलियारे हैं जो नदी तक जाते हैं। इनमें से एक शायद महिलाओं का नदी तक जाने के काम आता था तो दूसरा खतरे की स्थिति में भाग निकलने के। सागर की ओर से हमले की आशंका को ध्यान में रखते हुए यहाँ की मजबूत दीवारों पर गोल दायरे बनवाए गए थे, जिसमें से होकर तोपें दागी जाती थी, पर वह सब अब इतिहास ही है।
इस किले का अध्ययन प्रसिद्ध इतिहासकार WW Hunter ने भी किया था। देश के प्रत्नतात्विक धरोहर के रूप में पोतागढ़ का एक अलग ही महत्व है। पोतागढ़ किला बनाते समय तत्कालीन शासकों ने अपनी दूरदृष्टि से काम लिया था। गंजाम जिले की सबसे प्रमुख नदी ऋषिकुल्या का मिलन जहां पर बंगाल की खाड़ी से होता है, वहीं पर स्थित है पोतागढ़। करीब 4 सदी पहले देश में सड़क मार्ग इतने विकसित नहीं थे और जल मार्ग ही यातायात का प्रमुख साधन माना जाता था। यही पहला कारण था कि पोतागढ़ ऋषिकुल्या नदी के इस मुहाने पर बनवाया गया, जहां एक और नदी का मार्ग है तो दूसरी ओर समुद्री मार्ग। यदि कभी कोई शत्रु आक्रमण के कारण असामान्य परिस्थिति सामने आए तो इसी मार्ग से भाग निकलने की संभावना इस स्थान को चुनने के लिए एक प्रमुख कारण था। नदी और सागर का मिलन स्थल होने के कारण ये जगह मछुआरों के लिए भी स्वर्ग है, जहां से पकड़े गए जलचर जीव से वे अच्छी कमाई कर लेते हैं। यहाँ पर कई विचित्र सामुद्रिक जीव भी पाए जाते हैं, जिनका कहीं और पाया जाना मुश्किल ही है। ऐसा ही एक है यह समुद्री मेंढक, जो देखने में तो आम मेंढक की तरह ही है, पर किसी का हाथ लगते ही यह अपने आप में सिमट जाता है और लगता है जैसे कोई रंगीन गेंद या फल आपके सामने है।
उसी जमाने में वीर स्वतंत्रता सेनानियों के साथ लड़ते हुए जो अंग्रेज मारे गए थे, उन्हें यहीं पर कब्र में दफनाया गया था, जो आज गोरा कब्र कहा जाता है। प्राचीन और नवीन हर तरह का आकर्षण लिए हुए Gopalpur तक पहुंचने के लिए आप सड़क मार्ग से Berhampur तक आ सकते हैं, जिसकी दूरी राज्य की राजधानी भुवनेश्वर से 168 किलोमीटर की है। हवाई यात्रा करने वालों के लिए भुवनेश्वर ही सबसे नज़दीकी विमानपत्तन है। इसके साथ साथ Berhampur देश के सभी प्रमुख शहरों के साथ रेल मार्ग द्वारा जुड़ा हुआ है। ऐतिहासिक बंदरगाह और आकर्षक सागर तट का आनंद उठाना चाहते हैं तो Gopalpur अवश्य आइए और साथ ले जाइए अनोखी यादें।